हरे कृष्णा, आप सभी का आपके अपने YouTube channel kitcatstories पर हार्दिक स्वागत है। ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी है निर्जला एकादशी, यानी कि इस व्रत में निर्जल और निराहार रहकर ही व्रत रखा जाता है। तो आज की इस वीडियो में आपके कुछ सवालों का जवाब दिया जाएगा, जैसे कि एकादशी व्रत में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, पानी कब और कैसे पी सकते हैं, क्या इस व्रत में मूंगफली खा सकते हैं, क्या नमक खा सकते हैं, क्या चाय पी सकते हैं, या फिर अधिकतर लोग कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि क्या व्रत वाले जो चावल होते हैं वो आज के दिन हम खा सकते हैं। सबसे पहली बात तो एकादशी का व्रत, चाहे वो कृष्ण पक्ष की हो या शुक्ल पक्ष की, दोनों ही पक्षों की एकादशी में जो व्रती हैं उनके लिए अन्न का त्याग करना बताया गया है, यानी कि अन्न खाना वर्जित माना गया है। मान्यता है कि जो भी व्यक्ति एकादशी उपवास रखते हुए अन्न ग्रहण करता है वो पाप का भोजन करता है और उसे पाप का भागीदार होना पड़ता है और ऐसे व्यक्ति को अंत में दुर्गति की प्राप्ति होती है। यही कारण है कि एकादशी में कभी भी अन्न ग्रहण नहीं किया जाता है। अगर बात करें कि एकादशी के व्रत में भक्तों को क्या खाना चाहिए, किन-किन वस्तुओं का सेवन कर सकते हैं, तो एकादशी के व्रत में केवल फलों का ही सेवन या फिर ड्राई फ्रूट्स का सेवन किया जाता है। फलों का सेवन आप फलों के रूप में या जूस के रूप में कर सकते हैं। बार-बार फल भी ग्रहण नहीं किए जाते हैं, केवल एक समय ही फल ग्रहण किए जाते हैं। ड्राई फ्रूट्स का सेवन आप कर सकते हैं। और अगर बात करें कि क्या नहीं खाना चाहिए, तो एकादशी व्रत में अन्न का, किसी भी प्रकार के चावल का त्याग किया जाता है। और ऐसे लोग जिनके घर में एकादशी व्रत का पालन किया जाता हो, घर में यदि कोई भी एक सदस्य एकादशी का व्रत रखता हो तो उस घर में एकादशी के दिन भूले से भी चावल नहीं बनने चाहिए। चावल ही नहीं, चावल से बनी किसी वस्तु का भी सेवन परिवार के सदस्यों को भी नहीं करना चाहिए। आज के दिन ऐसे व्रती के घर में मसूर की दाल, बैगन या फिर लहसुन प्याज का भोजन भी नहीं बनना चाहिए। अगर बात करें कि निर्जला एकादशी व्रत में पानी पी सकते हैं, और अगर पानी पी सकते हैं तो कब और कैसे और कितना पानी पीना चाहिए कि व्रत ना खंडित हो। तो निर्जला एकादशी का जो व्रत होता है, जैसा कि अपने नाम से ही पता चलता है कि इस व्रत में जल का भी त्याग किया जाता है। बाकी एकादशी में तो केवल अन्न का त्याग किया जाता है, लेकिन साल भर में एक बार आने वाली इस एकादशी का व्रत जो भी भक्त रखते हैं वो जल की एक बूंद भी ग्रहण नहीं करते। और ये व्रत एकादशी के सूर्योदय से लेकर द्वादशी तिथि के सूर्योदय तक रहता है, यानी कि पूरे 24 घंटे तक इस व्रत में निर्जल और निराहार रहना पड़ता है। अब जिनकी सामर्थ्य होती है कि निर्जल रहकर इस व्रत को रख पाएं, तो वो निर्जल रहने का संकल्प लेते हैं और उसी प्रकार के नियमों का पालन करते हैं। किंतु कुछ भक्त ऐसे भी होते हैं जो इस व्रत को निर्जल नहीं रख पाते हैं। तो ऐसे में सबसे पहली बात तो अगर आप केवल 12 घंटे तक निर्जल रहने का संकल्प लेते हैं तो भी आप इस व्रत को रख सकते हैं। सुबह से लेकर शाम तक की पूजा तक आप निर्जल रहें, इस प्रकार का संकल्प आप ले सकते हैं। उसके बाद आप शाम की पूजा करने के बाद जल ग्रहण कर सकते हैं। यानी कि जितनी देर तक भी, जितने भी घंटे के लिए आप निर्जल रहना चाहें, अपनी शारीरिक क्षमता के अनुसार उतनी देर तक का भी संकल्प आप ले सकते हैं, उसी का पालन आपको करना चाहिए। अगर आप पूरे 24 घंटे तक निर्जल रहना चाहते हैं तो इसमें आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। जैसे कि अगर आप बिना पानी के नहीं रह सकते तो सुबह की पूजा में, यानी कि एकादशी की जब आप पूजा करते हैं उस समय मुख शुद्धि के लिए, यानी कि जब पूजा पाठ आप शुरू करते हैं उससे पहले आचमन किया जाता है। आचमन में एक दो बूंदे जल की अपनी दाहिनी हथेली पर भगवान के समक्ष बैठकर ही मुख शुद्धि के लिए आचमन का जो जल है वो मुंह में डाला जाता है। इसी को आचमन करना कहते हैं। तो उतना जो जल है, जो जल की बूंदें हैं, बस आपको सुबह वही ग्रहण करनी होती है। उससे पहले आपको जल की एक भी बूंद या किसी भी तरह से जल नहीं पीना होता है, वरना ये निर्जला व्रत नहीं रहेगा। तो जब सुबह आपने आचमन के जितना जल ग्रहण कर लिया, जो कि केवल आपके मुंह से लेकर गले तक ही जाएगा, केवल हृदय तक रह जाएगा, पेट में या आंतों में नहीं पहुंचेगा, तो उसी को आप ग्रहण करेंगे। फिर सारा दिन आपको निर्जल रहना है और दूसरी बार आप उतना ही जल, यानी आचमन जितना जल शाम की पूजा करते समय भी ग्रहण कर सकते हैं। ऐसा करने से भी व्रत खंडित नहीं होता है। यानी कि जितने जल की बूंदें, एक या दो बूंद केवल आपने हथेली पर रखकर सुबह के समय ग्रहण की है, उतनी ही बूंदें शाम की पूजा करने पर आप ग्रहण कर सकते हैं। उतनी ही मात्रा में जल आप ले सकते हैं ताकि सिर्फ आपका मुंह और गले तक ये जल जाए। इससे ज़्यादा यदि आप जल प्यास बुझाने के लिए पी लेते हैं, अनजाने में ही पी लेते हैं, तो उससे भी व्रत खंडित हो जाता है। और फिर आपको अगले दिन सुबह पूजा करने के बाद ही भरपूर मात्रा में जल ग्रहण करना चाहिए, तभी ये पूरी तरह से निर्जला एकादशी का उपवास कहलाएगा। इस बीच में जितनी देर तक आपने जल ग्रहण नहीं किया है, बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो और आपको प्यास से बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही हो, तो आप पानी से कुल्ला कर सकते हैं। दिन में एक या दो बार पानी से आप कुल्ला कर लें, इससे व्रत आपका खंडित नहीं होगा। ध्यान रखें कि कुल्ला करते समय पानी मुंह के अंदर ना जाए। जो भी व्रती होते हैं उन्हें एकादशी व्रत में एक और बात का ध्यान रखना चाहिए कि आज के दिन चाहे जल हो या फल हो, केवल अपने ही घर के ग्रहण करने चाहिए, किसी दूसरे के घर जाकर जलपान या फलहार आदि नहीं करना चाहिए। ये एकादशी व्रतों के नियमों में से एक नियम है। अगला प्रश्न है कि क्या इस व्रत में मूंगफली खा सकते हैं, कच्ची मूंगफली का सेवन कर सकते हैं? तो देखिए, जमीन के नीचे, जमीन के अंदर उगने वाली जो भी सब्जियां हैं, जो भी ड्राई फ्रूट्स आदि हैं, जो भी वस्तुएं हैं, उनका सेवन भी एकादशी के दिन नहीं किया जाता है।
क्या सेंधा नमक खा सकते हैं? तो एकादशी के व्रत में किसी भी प्रकार के नमक का सेवन करना भी वर्जित माना गया है। इसीलिए कहते हैं जिनकी सामर्थ्य हो उन्हीं को एकादशी का उपवास रखना चाहिए, क्योंकि एकादशी के जो नियम हैं उनका पालन करना बहुत कठिन है। यहाँ तक कि निर्जला एकादशी के दिन जो लोग निर्जल रहकर उपवास रखना चाहते हैं उनको ये भी सलाह दी जाती है कि अगर आप कामकाजी हैं, घर से बाहर जाते हैं, तो अगर बहुत आवश्यकता हो तभी आपको घर से बाहर जाना चाहिए, नहीं तो घर पर ही रहकर आपको इस दिन उपवास रखना चाहिए। कम से कम बोलना चाहिए, हो सके तो मौन रहना चाहिए, क्योंकि जब आप ज़्यादा बोलते हैं तो उससे आपको शारीरिक थकान होती है और आपको मानसिक थकान भी हो जाती है, जिस कारण से आपको प्यास लगेगी और जब प्यास लगेगी तब आपके लिए इस व्रत को पूरी तरह से रख पाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। क्या इस व्रत में चाय पी सकते हैं? तो देखिए, क्योंकि इस व्रत में आपको बहुत घंटों तक केवल भूखा रहना होता है, निराहार रहना होता है, ऐसे में यदि खाली पेट चाय का सेवन किया जाए तो उससे एसिडिटी हो सकती है, बहुत सारी परेशानी हो सकती है। इसलिए एकादशी के व्रत में चाय का सेवन भी मना किया जाता है। अगला प्रश्न है कि क्या इस दिन व्रत के चावल खा सकते हैं? तो देखिए, एकादशी के दिन चाहे वो सादा चावल हो या व्रत के चावल हो, किसी भी प्रकार के चावल का सेवन पूरी तरह से वर्जित माना जाता है। जहाँ तक बात आती है जिनके घरों में एकादशी का व्रत नहीं रखा जाता है, क्या उन घरों में चावल का सेवन होना चाहिए? तो हमारे सनातन धर्म में ऐसा कहा गया है, जो व्यक्ति एकादशी व्रत नहीं रख पाते हो, अगर इस दिन सच्चे मन से भगवान विष्णु की पूजा करते हैं और कुछ अनिवार्य नियमों का पालन करते हैं, जिनमें से चावल ना खाना भी एक नियम है, यदि इस नियम का भी पालन करते हैं तो उससे भी उन्हें एकादशी व्रत के पुण्य की प्राप्ति होती है। इसी कारण से एकादशी के दिन चावल का पूरी तरह से त्याग किया जाता है। तो किसी भी प्रकार के चावल या चावल से बनी हुई किसी भी वस्तु का सेवन इस दिन व्रती के घर में नहीं होना चाहिए, खासकर व्रती को तो चावल का सेवन नहीं करना चाहिए। यहाँ तक कि भगवान विष्णु की पूजा में आज के दिन अक्षत भी अर्पित नहीं किए जाते हैं। तिलक के बाद जो हम चावल लगाते हैं उन्हें अक्षत कहते हैं, तो भगवान को भी इस दिन अक्षत अर्पित नहीं किए जाते हैं। तो आप हर बार हर एकादशी व्रत में इस बात का जरूर ध्यान रखें। जो भी भक्त निर्जला एकादशी का उपवास निर्जल रहकर रखते हैं उन्हें द्वादशी तिथि को शुभ मुहूर्त में ही व्रत का पारणा करना चाहिए और पारणा करते समय हमेशा सबसे पहले सादा जल, फ्रूट जूस से, मीठे शरबत से और तुलसी पत्र से ही अपना व्रत खोलना चाहिए, क्योंकि ये जो मौसम है इसमें बहुत तेज़ गर्मी होती है, ऐसे में बहुत ज़्यादा प्यास लगती है। 24 घंटे तक भरपूर पानी ना मिलने के कारण आपको एक साथ अधिक मात्रा में पानी पीने से भी समस्या हो सकती है। इसलिए व्रत खोलते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि एक ही साथ एक ही मात्रा में बहुत ढेर सारा पानी भी ना पिएं। खाली पेट नींबू पानी पीने से भी एसिडिटी होती है, समस्या आपको हो सकती है। तो ऐसे में व्रत खोलते समय सादा जल या फिर जल में शक्कर मिलाकर उसका सेवन करके भी आप अपना उपवास खोल सकते हैं। इसके बाद आप कुछ भोजन आदि ग्रहण करके, शुद्ध सात्विक भोजन ग्रहण करके फिर आप भरपूर मात्रा में जल ग्रहण कर सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात, जब भी एकादशी की तिथि दो दिन तक रहती है तो ऐसे में अधिकतर लोगों के मन में ये प्रश्न होता है कि क्या हमें ekadashi vrat उसी समय से प्रारंभ कर देना चाहिए जिस समय से तिथि लग जाती है, तो चाहे वो एक दिन पहले दोपहर का या शाम का समय हो। तो देखिए, आपको जो एकादशी का उपवास रखना होता है वो एकादशी की सुबह से रखना होता है। तो ऐसे में दशमी तिथि की रात को, यानी कि जिस दिन आप दशमी तिथि के नियमों का पालन करेंगे, चाहे एकादशी की तिथि दो दिन तक हो, तो उसमें आप एक दिन पहले, जिस दिन आपको व्रत रखना है उससे ठीक एक दिन पहले रात को बारह बजे के बाद से जल का त्याग करेंगे। दशमी तिथि को सूर्यास्त के बाद भोजन ग्रहण नहीं किया जाता है, नमक का सेवन नहीं किया जाता है, लहसुन प्याज से बना हुआ भोजन तो बिल्कुल भी ग्रहण नहीं करना चाहिए। लेकिन बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो तो दशमी तिथि के सूर्यास्त के बाद आप हल्का फुल्का भोजन ग्रहण कर सकते हैं। भरपूर मात्रा में आप लिक्विड चीज़ें ले सकते हैं, दूध का, दही का, छाछ का सेवन आप कर सकते हैं जो आपके शरीर को सही रखें। तो आप इस बात का ध्यान दशमी तिथि को रखें और फिर रात बारह बजे के बाद से ही जल का त्याग आपको करना होता है। पूरे दिन एकादशी के दिन आपको निर्जल रहना होता है और द्वादशी तिथि को ही फिर जल ग्रहण करना होता है। एक और आखिरी बात जो अक्सर लोग कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि हम निर्जल रहकर इस व्रत को नहीं रख पाते हैं, तो क्या हम सामान्य एकादशी की तरह, हर बार की एकादशी की तरह इस व्रत को रख सकते हैं? तो देखिए, बिल्कुल आप इस व्रत को हर बार की तरह रख सकते हैं। जरूरी नहीं कि आप भी निर्जल रहकर ही इस व्रत को रखें। अगर आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, आपके लिए पूरी तरह से निर्जल रहना संभव नहीं है, तो आप इस दिन सुबह पूजा करके संकल्प लें कि आप इस व्रत को सामान्य एकादशी की तरह ही रखेंगे। फिर पूरे दिन आप भरपूर मात्रा में जल का सेवन कर सकते हैं। उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी प्रश्न हो, कोई भी सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।